दोस्तों स्वागत करते हैं आप सबका इस वीडियो में। हम लोग लेकर आ चुके हैं यहाँ पे इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2022 वालों के लिए जो भी छात्र एक फरवरी को एग्जाम्स देने वाले हैं उन सभी छात्रों एवं छात्राओं के लिए यहाँ पे काफ़ी important viral objective type question दोस्तों मैथमेटिक्स गणित का ये प्रश्न कोड डी है दोस्तों। इसी तरह के आप लोग को यहाँ पे क्वेश्चंस मिल, मिलने वाले हैं। तो बहुत ही शानदार ये वीडियो आप सभी के लिए होने वाले हैं दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। जितने भी छात्र इंटरमीडिएट के एग्जाम देने वाले हैं आज से ही दोस्तों ये काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों को रटना जरूरी है, ठीक है। तो चलिए हम लोग दोस्तों यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल न्यू पैटर्न पे हम लोग करने वाले हैं। एक सौ क्वेश्चन रहेंगे जिसमें आपको पचास का ही जवाब देना है। चलिए वीडियो को लाइक जरूर कीजिए दोस्तों। जो भी छात्र नए हैं चैनल पे, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब करके नहीं रखा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आपको वेबसाइट का लिंक मिलेगा, इस तरह के Stark study point dot com Google पे लिखिए या फिर लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। वहाँ पे आप लोग इस तरह के प्रश्न पेपर को डाउनलोड भी कर सकते हो और काफ़ी सारे क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट कर सकते हो, ठीक है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों। चलिए हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम लोग 45 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, या 145 तक मैंने आप लोगों को बता रखा था। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या फिर आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। काफ़ी सारे क्वेश्चन मैंने आप लोगों को बता रखे हैं। यहाँ पे 45 से आगे एक क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, ठीक है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा, काफ़ी शानदार क्लासेज होने वाले हैं दोस्तों। इस यहाँ से आप लोगों को डायरेक्ट देखने को मिलेंगे क्वेश्चन, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन बहुत ही वी इंपॉर्टेंट है। और मैं आप लोग को बताया भी था दोस्तों, मैं मतलब टॉप हंड्रेड फार्मूला मैं लेकर आने वाला हूँ। तो आज शाम में आप लोगों को वेट कीजिएगा दोस्तों, मैथ्स का दो फार्मूला वाला वीडियो आने वाले हैं, एक में पचास और दूसरे में पचास। वीडियो को जरूर देखना वो सारे, ठीक है। पचास नंबर तो आपको फार्मूला से ही आ जाने वाले हैं, ठीक है। चलिए फोर्टी फाइव नंबर देखते हैं दोस्तों। कहा गया कि दो पाँच आठ माइनस सात तेरह उन्नीस चौदह माइनस छब्बीस माइनस अड़तीस, ये डिटर्मिनेंट है दोस्तों। इसका वैल्यू आप लोगों को निकालनी है। मैंने बताया था दोस्तों इसको बनाने से पहले जब भी इस तरह के प्रश्न आएंगे देखना जीरो अगर रहेगा तो दोस्तों जीरो लगाना, नहीं तो आप लोग इसको बना सकते हो, ठीक है। देखिए कैसे करेंगे हम लोग, ये डिटर्मिनेंट है तो दो पाँच आठ, ठीक है। अब माइनस सात तेरह और उन्नीस, क्या हम लोग इसमें से दोस्तों ये ये जो दिया गया है इसमें हम लोग क्या दो कॉमन ले सकते हैं? यहाँ पे बिल्कुल ले सकते हैं दोस्तों। चलिए हम लोग यहाँ पे माइनस दो कॉमन ले लेते हैं ना। तो माइनस दो में चौदह से भाग देंगे तो चौदह से माइनस चौदह में माइनस दो से भाग देंगे तो माइनस सेवन आ जाएगा, ठीक है। और ये तेरह आ जाएगा दोस्तों, और ये आपका उन्नीस आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों ये ये आर वन हुआ, ये are to हुआ, ये आर थ्री हुआ, तो are to बराबर आर थ्री, देखिए दोनों इक्वल है दोस्तों ये, ठीक है। तो आर जब डिटर्मिनेंट में दो रो या फिर दो कॉलम अगर सेम रहते हैं तब डिटर्मिनेंट को जो वैल्यू हो जाता है वो जीरो के बराबर हो जाती है। यानी तो आप कैलकुलेशन के मदद से निकाल सकते थे दोस्तों। इसको ढक के दो है ना, प्लस दो, फिर ऊपर वाला ढको, फिर ये तेरह उन्नीस और ये माइनस ट्वेंटी सिक्स माइनस अड़तीस, इससे भी आप लोग बना सकते थे। फिर माइनस माइनस सेवन करके वो थोड़ा सा लंबा प्रोसेस हो जाता। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगी जीरो। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, फोर्टी सिक्स नंबर, काफ़ी शानदार क्वेश्चन है दोस्तों। कहा गया कि तीन पाँच सत्रह छः सात इकतीस दो तीन ग्यारह, इसका भी आंसर देखो। जब भी मैंने बताया कि जब भी जीरो आएंगे दोस्तों तो आपको लगाना है जीरो, अगर नहीं बने तो ठीक है। अगर फंस रहे हो दोस्तों जीरो लगा देना, अगर ऑप्शन में जीरो रहेंगे तो, यानी तो आप लोग बना सकते हो, ठीक है।
अब हम लोग इसको क्या करेंगे दोस्तों, थोड़ा सा कैलकुलेशन करेंगे तो अब आपको अच्छा आसानी से ये बन जाएंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे प्लस थ्री कॉमन लेंगे दोस्तों, ठीक है। अब इसको ढकेंगे, इसको ढकेंगे, ठीक है। तो बचेगा क्या, सात इकतीस तीन ग्यारह बचेगा कि नहीं। फिर माइनस सिक्स लेंगे यहाँ पे, तो ये कितना हो जाएगा आपका दोस्तों, फिर इसको हम ढकेंगे तो ये पाँच सत्रह तीन ग्यारह, समझ में आ रही ना बात। फिर प्लस दो लेंगे, फिर बचेगा क्या, इसको ढकेंगे तो ऊपर वाला बचेगा दोनों पाँच सत्रह और सात इकतीस। बस इसको कैलकुलेशन कर देनी है दोस्तों। कैलकुलेशन करने के बाद आपको ऑप्शन जो है यहाँ पे सी ही आएगा, जीरो, इसको जीरो आएगा। आप लोग कैलकुलेशन एक बार ज़रूर देखो करके। फिर यहाँ से क्या करना दोस्तों, आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर सकते हो, सात ग्यारह सत्तर सतहत्तर अब माइनस इकतीस दिया तिरानवे, ठीक है। फिर माइनस सिक्स यहाँ पे है, ग्यारह पच्चीस पचपन और माइनस इक्यावन, ठीक है। अब यहाँ पे प्लस दो है दोस्तों, इकतीस पंचे एक सौ पचपन और माइनस सत्रह सत्तर एक सौ उन्नीस, इस तरीके से आपको यहाँ पे लगानी है, ठीक है। तो कैलकुलेशन करने के बाद जीरो ही आएगी, एक बार ज़रूर आप लोग कैलकुलेशन करो कॉपी कलम पे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और मैंने आप लोगों को ट्रिक भी बताया है कि अगर नहीं बने तो जीरो आसानी से लगा देना। अब देखिए दोस्तों ये मैट्रिक्स है यहाँ पे माइनस दो, तो हम लोग जानते हैं माइनस दो अगर मैट्रिक्स में अगर किसी भी संख्या से मल्टीप्लाई करते हैं तो, तो सभी में मल्टीप्लाई हो जाती है, मतलब एक में भी होगा, माइनस एक में भी होगा, तीन में भी होगा और पाँच में भी होगा। तो माइनस दो से हम लोग सभी मल्टीप्लाई कर देते हैं, यहाँ पे माइनस दो हो जाएगा, फिर माइनस माइनस प्लस दो हो जाएगी, फिर माइनस छः और माइनस दस, ऑप्शन नंबर डी यही करेक्ट हो जाएगी, ठीक है। क्या होगा दोस्तों, माइनस दो, फिर माइनस माइनस प्लस दो, ठीक है, फिर माइनस छः और माइनस दस, सभी में मल्टीप्लाई हो जाएगी। Option number D is the correct. अगला क्वेश्चन फोर्टी सेवन नंबर। अब ये डिटर्मिनेंट है दोस्तों, देखिए मैट्रिक्स में ये ऐसे लगा हुआ रहेगा, ठीक है, और डिटर्मिनेंट में सीधा ऐसे रहेगा। तो यहाँ पे चार दो माइनस दो एक जीरो है, तो इसको हम लोग करो मतलब मल्टीप्लाई करेंगे दोस्तों, तो किसी एक रो में या फिर कॉलम में मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग, चाहे इसमें करो, ठीक है, या चाहे इसमें करो। तो देखते हैं किस में होता है दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन में, तो चार दूनी आठ, अच्छा, माइनस आठ, देखते हैं आठ माइनस आठ किस में है, और एक बटा एक और जीरो, तो ये ऑप्शन नंबर डी में है, ठीक है। चार दूनी आठ माइनस आठ एक और जीरो, किसी एक में मल्टीप्लाई करना है, किसी एक में ही मल्टीप्लाई करना है। जैसे यहाँ पे सभी में मल्टीप्लाई करना है तो इसमें गलती हो जाएगी क्योंकि ये मैट्रिक्स का हो जाएगा, ठीक है। Option number D is the right, forty eight का। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं फोर्टी नाइन नंबर। अब ये देखो ये भी मैट्रिक्स है दोस्तों आपका, ठीक है, ये क्या है, मैट्रिक्स है। काफ़ी शानदार प्रश्न है ये मैट्रिक्स का। अब एक जीरो फिर जीरो एक ग्यारह सत्रह, अब मल्टीप्लाई करना है तो हम लोग जानते हैं रो को कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फिर रो को कॉलम के साथ। तो यहाँ पे तो सिर्फ एक ही है दोस्तों और जीरो जीरो है, तो चलिए एक, एक में ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो ग्यारह, फिर जीरो आ जाएगा दोस्तों ये, ठीक है, <clears throat> क्या आएगा ग्यारह फिर जीरो, ठीक है। अब यहाँ पे सत्रह से फिर करेंगे तो सत्रह जीरो जीरो और सत्रह का सत्रह, तो ग्यारह और सत्रह यही राइट आंसर हो जाएगी। और मैट्रिक्स में इसको देना है इस तरीके से, ठीक है। देखते हैं किस में है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी में है, ग्यारह सत्रह, ठीक है। इस तरीके से मल्टीप्लाई किया है दोस्तों, इसी तरीके से आपको मल्टीप्लाई यहाँ पे कर देना है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, <clears throat> 50 number. अब इसका भी देखो यहाँ पे जीरो नहीं है दोस्तों ऑप्शन में, तो इसका आंसर तो जीरो होगा ही नहीं, तो इसको कैलकुलेशन हमको करना पड़ेगा, ठीक है। तो कैलकुलेशन कैसे करेंगे दोस्तों, <clears throat> तो वही प्लस दो यहाँ पे लेंगे, इसको प्लस, इसको क्या करेंगे दोस्तों हम लोग, प्लस माइनस फिर प्लस, ठीक है। तो प्लस दो लेके इसको और इसको ढक देंगे, सॉरी इसको और इसको, तो ये हो जाएगा जीरो चार पंद्रह माइनस इक्कीस। फिर माइनस छः लेंगे दोस्तों हम लोग, <clears throat> माइनस थ्री पाँच पंद्रह माइनस इक्कीस। फिर नीचे वाले के लेंगे प्लस थ्री में, इसको हम लोग को करना है कितना, माइनस थ्री पाँच जीरो चार। अब इसको कैलकुलेशन कर देंगे दोस्तों हम लोग, तो कैलकुलेशन जो करेंगे यहाँ पे, इसको यहाँ पे लिखते हैं प्लस दो, ठीक है। तो ये मल्टीप्लाई करो आपस में, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो माइनस इक्कीस को गुना जीरो तो जीरो आ जाएगा, माइनस पंद्रह चौका साठ, ठीक है। फिर माइनस सिक्स <clears throat> और ये प्लस हो जाएगा इक्कीस या तिरसठ, और फिर माइनस ये पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, ठीक है। अब यहाँ पे फिर प्लस थ्री, फिर ये जीरो आ जाएगा, तो माइनस यहाँ पे बारह ही सिर्फ आएगा, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे हम लोग, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये साठ दूनी माइनस एक सौ बीस, अब ये माइनस पचहत्तर में से तिरसठ गया तो तेरह, तो तेरह छक्के इक्यानवे, तो प्लस इक्यानवे और ये माइनस छत्तीस। अब यहाँ पे छत्तीस और एक सौ बीस को जोड़ के प्लस इक्यानवे जो घटा देंगे दोस्तों, तो वही आंसर आ जाएगी आपका, ठीक है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगी आपका वो कौन सा हो जाएगा, तो पचास का करेक्ट आंसर हो जाएगी माइनस एट्टी फोर। क्या हो जाएगा, माइनस एट्टी फोर। देखो माइनस यहाँ पे ज़्यादा है ना, तो माइनस एट्टी फोर यहाँ पे आंसर सही हो जाएगी। थोड़ा सा मिस्टेक लग रहा है दोस्तों कहीं, लेकिन कैलकुलेशन करोगे आप लोग तो उसी तरीके से जैसे मैंने आप लोगों को बताया है, बस उसी तरीके से आपको ये कैलकुलेशन करनी है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। बताना दोस्तों फिफ्टी का आप लोग कैलकुलेशन करने के बाद कितना आंसर आ रही है। मैंने आप लोग यहाँ पे डी ऑप्शन बताया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> यदि x का मान थ्री पाँच सेवन नाइन तो x का एडजॉइंट का मान कितना होगा। देखिए दोस्तों जब भी इस तरह के प्रश्न आएंगे आपको करना क्या है ना, इसका जो स्थान है बदल देना है। किसका, इसका स्थान बदल देना। तो जैसे तीन है और नौ है तो यहाँ पे नौ करेंगे, यहाँ पे तीन करेंगे, और इसका और इसका, ठीक है, क्या करेंगे हम लोग, चिन्ह बदल देंगे, ठीक है। तो माइनस सेवन माइनस पाँच हो जाएगा। क्या किया मैंने, इसका और इसका स्थान बदलना है और इसका इसका स्थान नहीं, सिर्फ और सिर्फ चिन्ह बदलना है। तो प्लस में दोनों था तो माइनस में कर देंगे, तो यही आंसर हो जाएगी, जो ऑप्शन नंबर आपका बी में करेक्ट है। समझ में आ रही ना। जब भी एक्स का एडजॉइंट पूछा जाएगा या फिर ए डैश, इस तरीके से भी पूछा जाता है एडजॉइंट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, बावन नंबर। देखिए कहा गया है कि यदि x बराबर ए कॉस स्क्वायर थीटा, y बराबर ए साइन स्क्वायर थीटा, तो d y upon d x का मान कितना होगा। बहुत ही शानदार प्रश्न है दोस्तों। देखिए x का मान है ए कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है, और y का मान है दोस्तों आपका ए साइन स्क्वायर थीटा। तो d y upon d x मतलब इसका डिफ्रेंसिएशन करके निकालनी है, न कि बहुत सारे छात्र क्या करेंगे एस यहाँ पे क्या करेंगे देखिए ए साइन स्क्वायर थीटा करेंगे और बट्टा में यहाँ पे ए कॉस स्क्वायर थीटा करेंगे, ठीक है। इसको इसको कटा के यहाँ पे tan square theta answer, option में भी रहेगा टेन स्क्वायर थीटा, लेकिन ये गलत है, ठीक है, ये गलत है। यहाँ पे हमको डिफ्रेंसिएशन करके आंसर निकालनी है, तो डिफ्रेंसिएशन करके आंसर देखो कैसे निकलेगा, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे डी वाई का निकालेंगे, तो यहाँ पे ए है दोस्तों और यहाँ पे साइन स्क्वायर है, तो यहाँ पे हो जाएगा कितना टू ए, ठीक है, और साइन का हो जाता है कॉस, तो ये आपस में दोस्तों यहाँ पे माइनस हो जाएगा, है ना, कॉस का कॉस का माइनस साइन ए होता है ना, तो ये हो जाएगा आपका माइनस वन के बराबर, क्या हो जाएगा माइनस वन के बराबर, आपस में कट जाएगा, आपस में क्या होगा दोस्तों कट जाएगा ये, ठीक है। जब भी इस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे तो आपको ज़रूर एक बार सोचना है, न कि टेन स्क्वायर थीटा लगा देना है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट है, माइनस वन। एक बार इसको आपको डिफ्रेंशिएट करना है, इसको एक बार इसको करना है, ठीक है। चलिए यहाँ पे टू है ना, तो टू ए और साइन स्क्वायर थीटा का आप लोग को यहाँ पे निकाल लेनी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगर नहीं बनी तो ज़रूर कमेंट करना, इसका आंसर माइनस वन होगा। जब भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसी तरीके से पूछे ही जाते हैं, ठीक है। चलिए अब जैसे यहाँ पे देखिए दोस्तों ये प्रश्न है बहुत ही शानदार, fifty two fifty three number same है दोनों। अब यहाँ पे है d y upon d x, तो एक्स का मान तो है आपका ए टी के पावर फोर और वाई का मान है आपका टू ए टी स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे d y upon d x हमको निकालनी है, तो एक बार y का हम लोग निकालेंगे तो यहाँ पे ए स्क्वायर है दोस्तों टी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा दो दूनी चार, है ना, दो दूनी चार क्या हो जाएगा दोस्तों four A T, four A T हो जाएगा दोस्तों ये, और ये आपका कितना हो जाएगा चार ए टी एस, चार ए टी क्यू, क्या हो जाएगा फोर ए टी क्यू हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं, तो ये हो जाएगा फोर ए टी क्यू। तो यहाँ से चार ए से चार ए गया और टी से एक टी चला गया दोस्तों, तो बचेगा टी स्क्वायर, तो वन बटा टी स्क्वायर, यही आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर बी। समझ में आ रही है ना। बस सिर्फ आपको क्या करना है, डिफ्रेंसिएशन करके d y upon d x निकालनी है, जैसे इससे पहले वाला क्वेश्चन में था फिफ्टी टू नंबर में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कहा गया है दोस्तों डी अप डी स्क्वायर मतलब d square upon d x square, मतलब दो बार इसको डिफ्रेंसिएशन करके निकालनी है ऑप्शन। तो यहाँ पे बीस एक्स क्यू है प्लस सेवन एक्स है, चलिए इसको निकालिए एक बार, तो बीस या साठ एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये प्लस सेवन हो जाएगा। इसको करेंगे तो साठ दूनी एक सौ बीस एक्स और दो माइनस वन एक होगा, और ये प्लस आपको सेवन का जीरो हो जाता है, तो एक सौ बीस एक्स आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी। दो बार हमको डिफ्रेंसिएशन करना था, ठीक है।
फिफ्टी फाइव नंबर है दोस्तों, कहा गया है x का मान zero one one zero x के पावर फोर। जब भी इस तरह के प्रश्न आएंगे दोस्तों, चाहे कितना भी पावर रहेंगे, ठीक है, x का मान, ठीक है, जीरो वन वन जीरो, जब भी इस तरह के प्रश्न आएंगे कितना भी आपको जीरो रहेंगे, मतलब इस तरह के पूछा जाएगा x square x cube x के पावर फोर, तो हमेशा वही आंसर आएगी जो आपको दिया हो रहेगा एक्स का मान, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, zero one one zero, fifty five का ए करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, फिफ्टी सिक्स नंबर। कहा गया दोस्तों कि टेन इनवर्स टू एक्स बटा वन माइनस एक्स स्क्वायर का मान क्या होगा। देखिए ये फार्मूला डायरेक्ट है, क्या है दोस्तों, ये फार्मूला है direct tan inverse tan inverse two x बटा वन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा साइन इनवर्स, देखिए इसका answer two tan inverse x होगा आंसर, लेकिन इसका तीन फार्मूला होता है, ठीक है। देखिए मैं तीनों लिख देता हूँ यहाँ पे, टू टेन इनवर्स एक्स, ठीक है, बराबर होता है आपका टेन इनवर्स टू एक्स बटा वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये तो एक फार्मूला हो गया, बराबर होता है दोस्तों साइन इनवर्स टू एक्स बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये भी फार्मूला होता है। एक और फार्मूला होता है आपका cos inverse one minus x square बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। ये सारे फार्मूला होते हैं, चार फार्मूला होते हैं टू टेन इनवर्स एक्स का भी जस्ट एक फार्मूला और आएंगे दोस्तों इस पे। चलिए इसका आंसर हो जाएगा छप्पन का ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, cos inverse root three by two का मान, तो cos inverse cos root three by two का मान रूट थ्री बाई टू किसका मान होता है दोस्तों, ये कॉस पाई बाई सिक्स का, मतलब तीस डिग्री का मान होता है ना रूट थ्री बाई टू, ठीक है। तो ये से कॉस से कॉस चला जाएगा तो पाई बाई सिक्स आंसर ही आएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, फिफ्टी एट नंबर। अब यहाँ पे काफ़ी शानदार प्रश्न है दोस्तों, कहा गया कि समुच्चय ए और बी पर द्विआधारी संक्रियाओं की कुल संख्या कितनी है, दस, सोलह, बीस, इनमें से कोई नहीं। जब भी इस तरह के प्रश्न आएंगे जितना रहेगा दोस्तों, यहाँ पे दो है ना, तो एन के पावर एन स्क्वायर ये आंसर होगी इसका, तो एन के जगह पे दो है, ए और बी दो संख्या है, तो दो, दो का स्क्वायर, ठीक है, तो दो का स्क्वायर चार, तो दो के पावर चार, तो दो के पावर चार का आंसर सोलह, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। याद रखिएगा एन के पावर एन स्क्वायर, क्या याद रखिएगा एन, एन के पावर स्क्वायर, ठीक है। चलिए फिफ्टी नाइन, अब कहा गया दोस्तों कि एक्स स्क्वायर का मान दो से तीन के बीच में डिफिनिट इंटीग्रल है, बहुत ही शानदार प्रश्न है। इसका तो आंसर आ जाएगा एक्स क्यूब बाई थ्री। अब दो से तीन के बीच का मान निकाल लीजिए आप लोग, ठीक है। तो तीन का क्यूब एक बार करेंगे, फिर बट्टा थ्री माइनस एक बार टू का क्यूब करेंगे फिर थ्री, तो कितना होगा ये तीन तीन नौ तीन सत्ताईस माइनस एट बट्टा तीन, तो ये हो जाएगा उन्नीस बट्टा तीन, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगी। सत्ताईस में से आठ गया उन्नीस।
समझ में आ रही है ना, बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पे 59 का सी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 60 नंबर, बहुत ही शानदार है। कहा गया कि I dot J cross K का मान क्या होगा, तो I dot और जे क्रॉस के, तो हम लोग जानते हैं दोस्तों जे क्रॉस के जो होता है वो आई के बराबर होता है, तो I dot I का मान 1 हो जाएगी, ऑप्शन नंबर बी। अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे आई क्रॉस जे का मान के, जे क्रॉस के का मान आई, के क्रॉस आई का मान जे, ठीक है ना, और इस तरीके से, और I dot I का मान 1। बस इतना चीज़ आपको याद रहनी चाहिए दोस्तों। और जे डॉट जे का मान 1 और I cross J A I cross I का मान 0 होता है, ठीक है। तो यहाँ पे I dot I का मान 1 हो जाएगी डॉट प्रोडक्ट में। बहुत ही शानदार है, वेक्टर में बहुत सारे छात्र भूल जाते हैं, इसको मैं आप आज याद करवा दूंगा आप लोगों को, ठीक है, शाम में फार्मूला वाले वीडियो में। चलिए दोस्तों, हम लोगों ने यहाँ पे सोलह सिक्सटी क्वेश्चंस किए हैं 45 से। इसके आगे क्वेश्चन हम लोग अगले वीडियोज में कवर करेंगे। मैंने आप लोगों को बताया था दोस्तों 250 प्लस क्वेश्चन मैं बताऊंगा, तो 60 और 60 120 क्वेश्चन हो चुके हैं। 3 से 4 दिन में मैं आप लोगों को 130 क्वेश्चन और देने वाला हूं, ठीक है। मतलब टोटल 250 प्लस क्वेश्चन मैं दूंगा। 250 क्वेश्चन लेने के लिए आपको टेलीग्राम पे जुड़ जाना है दोस्तों, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे टेलीग्राम का, जुड़ जाइए सारे साथ, क्योंकि वहाँ पे आप लोग को मिलेंगे पीडीएफ, ठीक है। और क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट करना चाहते हैं तो इस वेबसाइट पे कर सकते हैं, stark study point dot com, Google पे लिखिए या फिर लिंक आपको सीधे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। बाय बाय सभी को, तैयारी करते रहिए और यहाँ से काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेंगे डायरेक्ट, ठीक है। बाय बाय सभी को।